नमस्कार, Janambhumi Today में आपका स्वागत है। मैं हूं रामधारी और फिर से एक बड़ी खबर को लेके आपके सामने रूबरू। हम बात कर रहे हैं neet परीक्षा लीक, net परीक्षा लीक और उत्तर प्रदेश पुलिस परीक्षा, परीक्षा लीक। इन परीक्षाओं के लीक होने के पीछे किसकी वजह है और कौन इसके पीछे इसका मास्टरमाइंड है, इस बात की तलाश जांच एजेंसियां तो कर ही रही हैं, साथ ही साथ जनता के बीच में इस बात की उत्सुकता है कि कौन इस तरीके से कार्य कर रहा है जो छात्रों के भविष्य के साथ खिलवाड़ कर रहा है। और इतना ही नहीं, पक्ष विपक्ष सब परेशान है इन पेपर लीक मामलों से, क्योंकि विपक्ष ने अभी एक बड़ा आरोप लगाया सरकार पर और सरकार ने पेपर भर्ती लीक को लेकर एक बड़ा नियम लाया है और इस नियम के तहत एक करोड़ तक का जुर्माना और आजीवन कारावास हो सकता है। इस नियम के लाने के एक दो दिन बाद ही एक वीडियो वायरल होता है, जिस वीडियो में एनडीए के विधायक का नाम आता है, जिस वीडियो में उस बल बड़बोले नेता के विधायक का नाम आता है जो मंच से ये कहता है कि जब आप फॉर्म भर देना और कॉल लेटर आएगा तो कॉल कर देना। और इस विधायक का जो कनेक्शन है एक ही प्रदेश में नहीं, कई प्रदेशों में है। और इस विधायक ने जब हलफनामा चुनाव आयोग को दिया था, उसमें भी पेपर लीक के एफआईआर का भी जिक्र किया गया है। हम बात कर रहे हैं एनडीए के सहयोगी सुभासपा के विधायक बेदी राम की। बेदी राम गाजीपुर के जखनियां से विधायक है, जो पेपर लीक का मास्टर माइंड कहा जा रहा है। चूंकि एक बड़े चैनल के स्टिंग ऑपरेशन में विजेंद्र गुप्ता ने इस बात को कबूला कि बेदी राम इस देश का बहुत बड़ा नकल माफिया, पेपर लीक माफिया सरगना है। बृजेंद्र गुप्ता बिहार का नकल सरगना कहा जाता है और उसने ये कहा कि हमारे जो गुरु हैं, हमारे जो इस पूरे टीम के सरगना हैं, वो बेदी राम हैं। उसने कैमरे पर इस बात को कबूला है।
इतना ही नहीं, जब बेदी राम का भी एक वीडियो वायरल हो रहा है, उस वीडियो में बेदी राम खुद कहते नजर आ रहे हैं कि 30 से 40 लोगों की भर्ती एक बार में मैं करवाता हूं, एक प्रदेश में नहीं कई प्रदेशों में करवाता हूं। तो आप सोच सकते हैं कि अब इसमें कुछ कहने और करने और जांच का विषय नहीं है, चूंकि जब आरोपी खुद इस तरीके की बातें कर रहे हों तो इस बात में किसी बात का संशय नहीं है कि इस तरीके के कार्य वो नहीं कर रहे हैं। हालांकि इस सब सारी बातें अपनी जगह, लेकिन अगर पेपर लीक के मामले में सरकार लगातार घिर रही है तो इस मामले को देखना होगा पेपर लीक मामले की। पेपर लीक मामले में अगर सरकार गंभीरता से लेती है तो जाहिर सी बात है ऐसे विधायक और ऐसे गठबंधन के नेता को बाहर करना चाहिए, क्योंकि अगर पेपर लीक से छात्रों का, समाज का और सरकार का नुकसान हो रहा हो तो ऐसे नेताओं को, ऐसे विधायकों को पार्टी से निष्कासित नहीं बल्कि विधानसभा सदस्य पद से भी निष्कासित करना चाहिए अगर इस मामले में वो दोषी पाए जाते हैं तो। क्योंकि इसमें अभी जांच का विषय है और एजेंसियां जांच कर रही हैं, इसमें क्या निर्णय होगा और क्या बातें निकल के आएंगी। चूंकि मीडिया के लोग भी जब बेदी राम से इस बात को लेकर सवाल पूछने गए तो वो मीडिया के लोगों का हाथ पकड़ के बाहर कर, कर दिया और उसने सवाल का जवाब नहीं दिया। वहीं ओम प्रकाश राजभर से भी मीडिया के कुछ पत्रकारों ने जब सवाल पूछा तो ओम प्रकाश राजभर ने भी सवाल से बचते नजर आए और सवाल का जवाब देने से इनकार कर दिया। वहीं अगर हम विपक्ष की बात करें तो इस बात को मुद्दा बनाकर विपक्ष सरकार पर हमलावर है। वहीं नीट परीक्षा और नेट परीक्षा को लीक होने के बाद सरकार, छात्र लगातार आंदोलित हैं। तो इस पूरे मामले में आपकी क्या राय है, कमेंट करके ज़रूर बताएं कि इस तरीके के विधायक, मंत्री अगर इन्वॉल्व हैं तो उनके ऊपर क्या कार्रवाई करनी चाहिए। क्या सरकार को बिना देरी लगाए ऐसे लोगों को तुरंत जांच करके उनको जेल में डालने का काम करना चाहिए।